जय हिंद, Future Of India और आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आज हम लोग बात करने जा रहे हैं South Indian Bank Limited company के बारे में। Basically South India Bank Limited का भी हाल ही में राइट इशू आया है, तो राइट इशू का जो अपडेट है उसको मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा राइट इशू कब से ओपन हो रहा है, क्या इशू साइज है, कितना रुपये प्राइस रखा गया राइट इशू वाले शेयर्स को, तमाम जानकारी राइट इशू से संबंधित जो होती है मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो यदि आपका South India Bank Limited company में इन्वेस्टमेंट है या आप नया इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और शुरुआत एकदम शुरू से करूंगा मैं आपको सबसे पहले बीएसई इंडिया की वेबसाइट पर लेकर चलता हूं, जहां पे राइट इशू के बारे में बात होगी और उसके बाद इन्वेस्टमेंट के बारे में इस कंपनी में क्या करना उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। चलिए शुरुआत शुरू से करते हैं। तो यहाँ पर अभी हम लोग आ गए हैं बीएसई इंडिया की वेबसाइट पर और बीएसई इंडिया की वेबसाइट पर आप देखेंगे तो मैंने south indian bank limited को ओपन किया हुआ है। और सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं कॉर्पोरेट एक्शंस में, क्योंकि किसी भी कंपनी में जब भी कोई कॉर्पोरेट एक्शंस होता है, चाहे वो राइट इशू हो, डिविडेंड हो या बोनस स्प्लिट हो, कुछ भी हो, तो सारी चीज़ें हमें कॉर्पोरेट एक्शंस में ही होती हुई दिखती हैं। तो यहाँ पर देखेंगे राइट इशू कंपनी का ओपन होने 27 फरवरी के इसका रिकॉर्ड डेट रखा गया था, यानी कि किसी व्यक्ति के पास 27 फरवरी से पहले तक यदि इस कंपनी के शेयर्स थे, या ऐसे समझिए कोई व्यक्ति 27 फरवरी के पहले यदि इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया होगा तो उसी को इस कंपनी के जो राइट इशू are है वो इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होगा। अब जो व्यक्ति इसमें एलिजिबल है राइट इशू में अप्लाई करने के लिए, यानी कि जिनके पास 27 फरवरी से पहले तक इस कंपनी के शेयर्स थे, अभी उनके डीमेट अकाउंट में कुछ इनएक्टिव शेयर्स दिख रहे होंगे, यानी कि जो इसका रेशियो है 1:4 का, उसके हिसाब से जितना भी उसके पास शेयर्स था और जितने के लिए एलिजिबल है वो शेयर्स उसके डीमेट अकाउंट में आ गए होंगे। हालांकि ये जो शेयर्स हैं RE shares, इसको कहते हैं RE shares, यानी कि राइट इंटाइटलमेंट शेयर्स। ये जो शेयर्स हैं ना अभी इनएक्टिव देख रहे होंगे उसके शेयर्स इसके डीमेट अकाउंट में। और 6 मार्च से आप याद रखिएगा, 6 मार्च से इस कंपनी का राइट इशू ओपन होने जा रहा है, जो कि 20 मार्च तक इसका राइट इशू ओपन रहेगा, 20 मार्च 2024 तक। तो यदि आपको अप्लाई करना है तो आपको इसी टाइम पीरियड के अंदर अप्लाई करना होगा इस कंपनी के राइट इशू में। अभी एक बात ध्यान से समझिए, यदि आपको अप्लाई नहीं करना होगा इस राइट इशू में तो आप क्या कीजिएगा, जो RE shares आपको मिले हैं उसको जरूर सेल कर दीजिएगा। यदि नहीं सेल करेंगे तो जब इस कंपनी का राइट इशू बंद होगा 20 मार्च को, तो उसके बाद जो RE shares हैं वो आपके डीमेट अकाउंट से गायब हो जाएंगे, तो इससे कोई बेनिफिट नहीं होगा। RE shares क्या होते हैं, राइट इशू में क्या होता है, बेसिकली कंपनी अपने ही शेयर्स को नया शेयर्स इशू करती है जो इसके इन्वेस्टर्स होते हैं उनको, और मार्केट प्राइस से कम प्राइस पर अपने शेयर्स को बेचती है। जैसे अभी मार्केट में इस कंपनी का प्राइस 32-33 रुपए के आसपास चल रहा है और जो राइट इशू वाले शेयर्स हैं वो कंपनी आपको सिर्फ और सिर्फ 22 रुपये में दे रही है। कह रही है कि मार्केट प्राइस से कम प्राइस में मैं आपको शेयर्स दे रही हूँ, इसलिए आप खरीद लीजिए। तो आपको राइट इशू में जरूर अप्लाई करना चाहिए। अब 22 रुपये के हिसाब से आप बाई करेंगे तो आपका एवरेज प्राइस और कम हो जाएगा और कम प्राइस में ज़्यादा शेयर्स आप बाई कर पाएंगे। वो तमाम बेनिफिट होता है राइट इशू में अप्लाई करने का। अब एक बात ध्यान से समझिए, इस राइट इशू के जरिए कंपनी जो फंड रेज करने जा रही है वो तकरीबन 11.5 करोड़ कंपनी फंड रेज करेगी इस राइट इशू के जरिए।
और राइट इशू वाले जो शेयर्स हैं जब आप अप्लाई करेंगे तो उसका जो अलॉटमेंट होना है वो होना है 5 अप्रैल को। 5 अप्रैल को अलॉटमेंट होगा और उसके बाद आपके डीमेट अकाउंट में राइट इंटाइटलमेंट वाले जो शेयर्स हैं 9 अप्रैल को क्रेडिट हो जाएंगे। और 9 अप्रैल को क्रेडिट होने के बाद ये जो शेयर्स हैं आपको 11 अप्रैल की इसकी लिस्टिंग हो जाएगी, यानी कि 11 अप्रैल के बाद आप इसमें जो राइट इशू वाले शेयर्स हैं उसको बाई सेल भी कर पाएंगे। तो अभी के लिए जैसे राइट इशू कब से ओपन हो रहा है, कब क्लोज होगा, कितने रुपए इसका प्राइस रखा गया है और कब इसकी लिस्टिंग होगी, कब आपके डीमेट अकाउंट में क्रेडिट होगा, सारी जानकारी मैंने आपको इस डिस्प्ले पे मैंने आपको बताने की कोशिश की है। यहाँ पर हो सकता है थोड़ी बहुत कुछ कन्फ्यूजन आपको लग रहा हो, जो भी कन्फ्यूजन होगा तो आप comment में पूछ लीजिएगा, मैं comment में तो सबके comment का रिप्लाई देता ही हूँ। मुझे लगता है, मुझे नहीं लगता कुछ पॉइंट यहाँ पे मिस हो रहा है अभी राइट इशू के बारे में, फिर भी कुछ भी मिस होता हुआ लग रहा हो तो आप एक बार comment में पूछ सकते हैं, Instagram पर जुड़ जाइएगा, मैं वहाँ पर भी आपको सारी चीज़ें अपडेट कर दूंगा साउथ इंडिया बैंक लिमिटेड के राइट इशू के बारे में। तो साउथ इंडिया बैंक लिमिटेड के राइट इशू के बारे में हम लोग तो BSE India की वेबसाइट पर समझ लिए राइट इशू कब से ओपन हो रहा है और क्या उसका तमाम अपडेट है जो भी। अब समझते हैं इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिहाज से कंपनी कैसी है। इसके लिए सीधे फंडामेंटल देखिए, आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो South India Bank Limited finance sector company, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉइंट आता है। काम बाद में फंडामेंटल बाद में समझते हैं, सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से समझते हैं कि क्या हमें अब इसमें इन्वेस्टमेंट करना सही रहेगा कि नहीं। तो देखिए अभी एक साल के चार्ट पर जब आप आएंगे तो आप पाएंगे कि कंपनी का जो चार्ट ये आपको दिख रहा है अभी एक रेंज बाउंड में फंसा हुआ है। और जब किसी स्टॉक का प्राइस रेंज बाउंड में होता है तो उस समय हमें इन्वेस्टमेंट करने से बचना चाहिए। अब आइदर हालांकि 90% चांस होता है कि जब ये ब्रेकआउट करेगा, इस रेंज से बाहर निकलेगा तो इसका प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा, यानी कि ब्रेकआउट होगा। तो जब ब्रेकआउट होगा तो ब्रेकआउट पे आप एंट्री ले सकते हैं, या ऐसा कर सकते हैं ब्रेकआउट होने के बाद जब रिट्रेसमेंट करेगा फिर प्राइस थोड़ा सा ऊपर उठेगा, वहां पे आप एंट्री ले सकते हैं। यानी कि अभी जब तक ये रेंज में है तब तक एंट्री नहीं लेना, आपको वेट करने से बाहर निकलेगा, जब ऊपर निकलेगा तभी आप एंट्री ले लीजिएगा। और जिसके पास पहले से एंट्री है उनकी तो भी बल्ले बल्ले होने वाली है, वो बेशक इसमें बने रहिए। राइट इशू वाले शेयर्स मिलेंगे, आप चाहें तो बेच सकते हैं या इसको लंबे टाइम के लिए होल्ड भी कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी का शेयर प्राइस देखेंगे तो धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा है। और ये क्योंकि बैंक जो होते हैं ना, फाइनेंस सेक्टर की जो भी स्टॉक्स होते हैं उनको मैं बहुत प्रेफर करता हूँ अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रखने के लिए। तो फाइनेंस सेक्टर की कंपनियों पर आप ध्यान दीजिए, आपके इन्वेस्टमेंट में दिन दूनी रात चौगुनी वृद्धि होगी। उम्मीद करता हूँ साउथ इंडियन बैंक लिमिटेड के बारे में जो अपडेट मैंने यहाँ पे दी है आपको अच्छी लगी होगी, ये जानकारी पसंद आई होगी। मन में कोई सवाल है, कंफ्यूजन तो comment में जरूर पूछिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।